हेलो एवरीवन, आज हम देखेंगे फिजिक्स का अगला टॉपिक। आज का वीडियो बहुत लंबा होने वाला है तो थोड़ा सा पेशेंस रखेंगे, ठीक है। तो चलिए देखते हैं आगे। आज का पहला टॉपिक है एक समान विद्युत क्षेत्र में रखे विद्युत द्विध्रुव पर बल युग्म। यहाँ पे देखिए एक समान विद्युत क्षेत्र ई ई ई यहाँ पे रखा है, ठीक है। और यहाँ पे प्लस क्यू और माइनस क्यू दो आवेश लिए गए हैं, जहाँ पे दो बिंदु लिया गया है ए बी और ये सी को माना गया है, ठीक है। तो ए पर प्लस क्यू का के कारण यहाँ पर बल जो लगेगा वो क्यू ई लगेगा और बी पर माइनस क्यू आवेश के कारण जो बल लगेगा वो माइनस क्यू ई लगेगा। हम लोग जानते हैं कि F equal to Q into E होता है, ठीक है। तो प्लस आवेश के कारण जो बल लगेगा वो प्लस क्यू ई होगा और माइनस आवेश के कारण जो बल लगेगा वो माइनस क्यू होगा, ठीक है। अब देखो, हाँ यहाँ पे लिखा है विद्युत क्षेत्र ई के कारण प्लस क्यू आवेश पर एक बल क्यू ई क्षेत्र की दिशा में, जबकि माइनस क्यू आवेश के कारण उतना बल उतना ही बल माइनस क्यू ई की विपरीत दिशा में कार्य करता है, ठीक है। तो अब देखते हैं जब ऐसा होता है तो इस पर क्या है, प्रत्यानयन बल युग्म आघूर्ण काम आता है, ठीक है। जहाँ पे प्रत्यानयन बल युग्म आघूर्ण इक्वल टू होता है एक बल गुणित दोनों बलों के बीच की लंबवत दूरी। यहाँ पे कोई सा भी एक बल, या तो Q E minus Q E ले लें या तो क्यू ई ले लें, और दोनों के बीच की लंबवत दूरी, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग लेते हैं और इसको प्रत्यानयन बल युग्म आघूर्ण को टाउ से प्रदर्शित करते हैं। तो tau equal to Q E, Q E एक बल आ गया, ठीक है, और दोनों के बीच लंबवत दूरी क्यू ई, दोनों का लंबवत दूरी क्या हो जाएगा ए सी, ठीक है। यहाँ पे तीन पॉइंट कंसिडर किए हैं हम लोग, ए बी और सी, ठीक है। तो यहाँ का लंबवत दूरी क्या हो जाएगा, ए सी हो जाएगा, ठीक है। तो अब देखो इस त्रिभुज ए सी और बी में देखते हैं तो साइन थीटा इक्वल टू होगा A C upon A B, ठीक है। साइन थीटा इक्वल टू क्या हो जाए, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे एंगल बन रहा है थीटा, तो साइन थीटा इक्वल टू होगा A C upon A B, ठीक है, लंब बट्टे कर्ण, ठीक है, या फिर ए सी इक्वल टू हो जाएगा ए बी साइन थीटा, ठीक है। एक और ए बी का देखो डिस्टेंस दिया है, ए से बी तक का जो डिस्टेंस दिया है टू ए है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा टू ए साइन थीटा, ठीक है। अब देखो यहाँ पे समीकरण, यहाँ पे क्या करेंगे, ए सी का जो वैल्यू है यहाँ पे रख पुट करेंगे, ठीक है। तो tau equal to Q E into two A sine theta, ठीक है। फिर tau equal to two Q A E sine theta हो गया, ठीक है। तो हम लोग जानते हैं विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण क्या होता है, P equal to two Q A, ठीक है। तो अब समीकरण दो में टाउ का मान रखेंगे तो टाउ इक्वल टू क्या हो जाएगा, पी ई साइन थीटा हो जाएगा, ठीक है। इसी को बोलते हैं प्रत्यानयन बल युग्म आघूर्ण, ठीक है। अगर हम इसको सदिश के रूप में लिखते हैं, ठीक है, तो जहाँ भी साइन थीटा आता है, साइन थीटा आया तो वहाँ पे क्या लगता है, क्रॉस लगता है, और अगर कॉस थीटा आया तो डॉट लगता है, डॉट सॉरी डॉट मीन्स अगर यहाँ पे साइन थीटा दे दिया है, इसको हम लोग सदिश के फॉर्म में लिखेंगे तो यहाँ पे क्या हो गया, ये देखो पी क्रॉस ई हो गया, ठीक है। ये अगर, अगर यहाँ पे अगर कॉस थीटा होता तो यहाँ पे क्या हो जाता, अगर कॉस थीटा होता तो पी डॉट ई हो जाता, ठीक है। हम्म, अब देखो कुछ विशेष स्थितियाँ हैं इसको लेकर, तो देखते हैं। यदि थीटा का मान जीरो हो, ठीक है, यहाँ पे अगर साइन थीटा में थीटा का मान अगर जीरो हो तो ये क्या हो जाएगा, टाउ का मान जीरो हो जाएगा, क्योंकि साइन जीरो एक का वैल्यू क्या होता है, जीरो होता है, तो इस पूरे का वैल्यू जीरो से जो मल्टीप्लाई होता है उसका तो मान जीरो ही हो जाएगा, ठीक है। तो पूरे का मान क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो इस स्थिति में जो दो ध्रुव हैं, यहाँ पे जो दो ध्रुव हैं प्लस क्यू और माइनस क्यू, वो क्या होंगे, संतुलन की स्थिति में होगा। संतुलन की स्थिति में क्या होगा, क्योंकि उस पर कोई बल कार्य ही नहीं करेगा, वहाँ का बल जो है जीरो है तो उस पर कोई बल कार्य ही नहीं करेगा, ठीक है। वहाँ का एंगल जो है जीरो है तो वहाँ पर कोई बल कार्य ही नहीं करेगा। अब देखो अगर थीटा का मान हम लोग अगर 90 लेते हैं, ठीक है, तो उस समय साइन 90 का जो वैल्यू होता है वो होता है वन, ठीक है। मीन्स यहाँ का जो कार्य होगा वो क्या हो जाएगा, अधिकतम होगा, ठीक है, इस स्थिति में। अब देखते हैं अगर थीटा का मान अगर 180 डिग्री है, ठीक है, तो साइन 180 का भी मान क्या होता है, जीरो होता है, तो टाउ का मान जीरो हो जाएगा। इस स्थिति में क्या होगा, द्विध्रुव जो है, दोनों जो ध्रुव हैं वो क्या होगा, अस्थायी संतुलन में होगा। उस समय क्या होता था, स्थायी संतुलन में होता था जब जीरो होता था तो, और अस्थायी संतुलन में यहाँ पे, यहाँ पे भी जीरो हो रहा है तो, लेकिन यहाँ पे एंगल क्या है, 180 डिग्री है, तो इस पर कुछ ना कुछ बल लगेगा ही, और वहाँ पे एंगल क्या था, जीरो था, तो वहाँ का स्थायी संतुलन होगा, जबकि यहाँ का अस्थायी संतुलन होगा, ठीक है। हाँ, अब आगे देखते हैं, ठीक है। आगे का हमारा टॉपिक है एक समान विद्युत क्षेत्र में विद्युत दो ध्रुव को घुमाने में किया गया कार्य। अब यहाँ पे एक समान विद्युत क्षेत्र है, ठीक है, और दो ध्रुव हैं, विद्युत दो ध्रुव हैं, ये देखिए प्लस क्यू माइनस क्यू और ये प्लस क्यू माइनस क्यू, यहाँ पे एंगल क्या बन रहा है, थीटा बन रहा है, ठीक है। अब इस दो ध्रुव को घुमाने में किया गया कार्य निकालना है हम लोग को, इस दो ध्रुव को ये जो घुमाया उस पर किया गया हम लोग को कार्य निकालना है, ठीक है। तो हम लोग जान माना कि जो द्विध्रुव आघूर्ण P है, ठीक है, और विद्युत क्षेत्र E है, ठीक है, उसके इसके साथ क्या है, थीटा कोण बनाता है। तो हम लोग क्या निकाल चुके हैं, प्रत्य अगर तो प्रत्यानयन बल आघूर्ण निकाल चुके हैं, तो टाउ इक्वल टू क्या होगा, पी ई साइन थीटा हो जाएगा, ठीक है।
अब देखो, यदि जो दो ध्रुव हैं, ये जो दोनों ध्रुव हैं डी थीटा कोण से घुमाया जाता है, मीन्स डी थीटा से घुमाया जाता है, तो किया गया कार्य क्या हो जाएगा, डी डब्ल्यू, ठीक है, D W equal to tau into D theta, क्योंकि डी थीटा कोण से ही घुमाया जा रहा है, तो क्या यहाँ पे क्या हो जाएगा, डी थीटा की जगह यहाँ पे क्या हो जाएगा, P E sine theta D theta, ठीक है। अब देखो, जो दो ध्रुव है विद्युत क्षेत्र में, उसको थीटा से थीटा वन तथा theta equal to theta two में लिया गया है, ठीक है। तो वहाँ पे किया गया कार्य जो होगा W equal to theta one to theta two, means यहाँ से थीटा वन मान लो और यहाँ से थीटा टू, यहाँ से यहाँ तक जो किया गया कार्य है वो हम लोग को निकालना है, ठीक है। तो W इक्वल टू क्या हो जाएगा, यहाँ पे डी डब्ल्यू हो जाएगा, ठीक है। तो डी डब्ल्यू का यहाँ पे मान दिया है D W equal to P sine theta D theta, ठीक है। तो W equal to P minus cos theta, theta one से थीटा टू, ठीक है। अब साइन थीटा का जो है समाकलन होता है minus cos theta, sine theta equal to minus cos theta, ठीक है। साइन थीटा का मान जो होता है माइनस कॉस थीटा होता है इंटीग्रेशन में, और अगर डिफ्रेंसिएशन में देखें तो साइन थीटा का कॉस थीटा होता है, ठीक है। तो अब देखो माइनस कॉस थीटा हो गया। अब हम लोग यहाँ पे लिमिट पुट करते हैं, तो ऊपर में क्या हो जाएगा थीटा टू और नीचे में क्या हो जाएगा थीटा वन। तो हम लोग पहले अपर लिमिट को लेते हैं फिर लोअर लिमिट को लेते हैं, ठीक है। तो अपर लिमिट को लेंगे तो क्या होगा, minus cos theta two minus minus already है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा, तो प्लस कॉस थीटा टू हो जाएगा। तो हम लोग यहाँ से क्या करेंगे प्लस कॉस थीटा वन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे पहले अपर लिमिट को लेते हैं तो माइनस कॉस थीटा टू हो जाएगा। अब माइनस माइनस यहाँ पे अगर माइनस है तो बीच में माइनस होता है तो माइनस इंटू माइनस का क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा, तो यहाँ पे कॉस थीटा वन हो जाएगा। तो कॉस थीटा वन को प्लस है तो यहाँ बाहर लिख दिए हैं, ठीक, और माइनस कॉस थीटा टू, ठीक है। यही जो है इसको घुमाने में, दो ध्रुव को घुमाने में किया गया कार्य है, ठीक है। हम्म, आप देखते हैं एक समान विद्युत क्षेत्र में वैद्युत ध्रुव की स्थितिज ऊर्जा। स्थितिज ऊर्जा क्या होती है कि एक प्रकार से संचित ऊर्जा होती है जो क्या है विद्युत ध्रुव को एक विशेष स्थिति के कारण ही लिया जाता है, ठीक है। ये मान लो एक इन्फिनिटी पे एक चार्ज है, ठीक है। यहाँ से हम लोग को जो स्थिति में परिवर्तन हुआ है वहाँ तक लाने में जो किया गया कार्य है उसको हम लोग बोलते हैं स्थितिज ऊर्जा। मतलब कि मानक स्थिति से वर्तमान स्थिति तक लाने में किया गया कार्य क्या कहलाता है, स्थितिज ऊर्जा कहलाती है, ठीक है। तो अब देखो मान लो पी विद्युत द्विध्रुव वाला आघूर्ण है, एक विद्युत द्विध्रुव क्या है, विद्युत क्षेत्र के साथ थीटा कोण बनाता है, ऐसा हम लोग मान के चलते हैं, ठीक है। इस द्विध्रुव पर किया गया कार्य क्या होगा, बल युग्म आघूर्ण tau equal to P E sine theta हो जाएगा। ये एक बल युग्म आघूर्ण है, ठीक है, प्रत्यानयन बल युग्म आघूर्ण, ठीक है। अब देखो द्विध्रुव जो है विपरीत अल्पकोण डी थीटा में घुमाया गया केवल कार्य क्या होगा, अगर थोड़ा सा विपरीत दिशा में थोड़ा सा अगर अल्प अल्प कोण द्वारा घुमाया जाता है, ठीक है, तो D W equal to tau into D theta हो जाएगा, इक्वल टू क्या होगा, P E sine theta D theta, ठीक है। डी डब्ल्यू अब यहाँ पे तो टाउ इंटू डी थीटा है, टाउ का मान है P E sine theta D theta, तो वैसे ही हो जाएगा। यहाँ को अगर हम लोग यहाँ पे घुमा रहे हैं, ठीक है, तो theta equal to theta one से theta equal to theta two तक घुमाते हैं, ठीक है, तो वहाँ पे किया गया कार्य क्या हो जाएगा, P E sine theta D theta. अब मैं साइन थीटा का समाकलन बताया था, क्या बताया था, माइनस कॉस थीटा, ठीक है। तो पहले अपर लिमिट को पुट करेंगे तो ये देखो माइनस कॉस थीटा, और अगर इसका माइनस माइनस है तो plus plus cos theta one, ठीक है। तो अब देखो यहाँ से माइनस कॉमन निकाल दिए हैं, तो यहाँ से माइनस कॉमन है तो माइनस ये माइनस पी आ गया, तो ये क्या हो गया, प्लस हो गया, और यहाँ पे माइनस का मल्टीप्लाई हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा, ठीक है। तो माइनस पी, ठीक है, cos theta two minus cos theta one. अब देखो हम लोग यहाँ पे मानक स्थिति क्या लिए थे, मानक स्थिति theta equal to pi by two लिए थे, ठीक है। तो मानक स्थिति पाई बाई टू से क्या मतलब जो वर्तमान स्थिति है उसको लाने में किया गया कार्य क्या होता है, स्थितिज ऊर्जा होता है, ठीक है। वर्तमान स्थिति को हम लोग क्या ले रहे हैं, थीटा ले रहे हैं, ठीक है। तो अब देखो माइनस पी अब कॉस थीटा, ठीक है, ये इसको थीटा ले लिए, theta two equal to theta और theta one equal to pi by two, ठीक है। अब देखो कॉस पाई बाई टू का कॉस नाइन्टी का जो वैल्यू है वो जीरो होता है, ठीक है। तो अब देखो यहाँ पे क्या हो जाएगा, minus P E cos theta minus cos zero, means ये पार्ट पूरा जीरो हो जाएगा, ये वाला पार्ट, ठीक है। तो बचेगा क्या, माइनस पी कॉस थीटा, ठीक है। इसी को हम लोग बोलते हैं विद्युत द्विध्रुव की स्थितिज ऊर्जा, ठीक है। अब देखते हैं विद्युत फ्लक्स। विद्युत फ्लक्स क्या होता है, अगर कोई सा पृष्ठ या फिर सर, पृष्ठ को ही सरफेस बोलते हैं, ठीक है। कोई सरफेस से अगर विद्युत क्षेत्र रेखाएं गुजरती हैं, ठीक है, तो उनकी संख्याओं को हम लोग क्या बोलते हैं, विद्युत फ्लक्स बोलते हैं, ठीक है। कोई सा भी लंबवत गुजरना चाहिए बट, ठीक है। अब देखो मान लो ये एक सरफेस है, ठीक है, यहाँ से जो विद्युत क्षेत्र है इसके लंबवत गुजर रही है, ठीक है, तो इसको बोलते हैं हम लोग विद्युत फ्लक्स। ये जो क्षेत्र रेखाएं, जितनी क्षेत्र रेखाएं गुजरती है उसको उतना ही विद्युत फ्लक्स बोला जाता है। मान लो ऐसा भी दिया है, ठीक है, इसके भी अगर ऐसे लंबवत गुजरती है विद्युत फ्लक्स तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, विद्युत क्षेत्र रेखाएँ अगर गुजरती हैं तो उसको हम लोग बोलते हैं विद्युत फ्लक्स, ठीक है। अब आगे देखते हैं गॉस प्रमेय, ठीक है। गॉस प्रमेय एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, हर साल इससे एक ना एक क्वेश्चन आता ही है, ठीक है। तो अब Gauss Theorem का क्या है फर परिभाषा देखते हैं। किसी बंद पृष्ठ से गुजरने वाला संपूर्ण वैद्युत फ्लक्स उस बंद पृष्ठ के अंदर निर्वात में उपस्थित कुल आवेश का वन अपॉन एप्सिलॉन नॉट गुना होता है, ठीक है। अगर कोई बंद पृष्ठ है उस पर प्लस क्यू आवेश है, ठीक है, तो इससे गुजरने वाला संपूर्ण विद्युत फ्लक्स, ठीक है, उसका वन बाई एप्सिलॉन जीरो गुना होता है, वन बाई एप्सिलॉन नॉट गुना होता है, ठीक है। यहाँ से जितना भी विद्युत फ्लक्स गुजरेगा उसका वन बाई एप्सिलॉन नॉट गुना होगा, ठीक है। तो गॉस प्रमेय में, हाँ, अब लोग हम लोग फ्लक्स को फाई ई से डिनोट करते हैं, ठीक है, प्रदर्शित करते हैं। तो फाई इक्वल टू क्या हो जाएगा, E into D S, means उससे गुजरने वाला संपूर्ण विद्युत फ्लक्स क्या होता है, उस आवेश का वन अपॉन एप्सिलॉन जीरो, है ना। तो आवेश क्या है, क्यू है, क्यू का वन अपॉन एप्सिलॉन जीरो गुना होता है, इसको बोलते हैं गॉस प्रमेय, ठीक है। अब गॉस प्रमेय का डेरिवेशन देखते हैं, ठीक है। यहाँ पे एक गोला हम लोग लेते हैं जहाँ से इसकी त्रिज्या क्या है, आर है, और यहाँ से बिंदु ओ से यहाँ पे एक बिंदु पी है, और यहाँ पे एक सरफेस हम लोग ले लेते हैं जिसको बोलते हैं गॉसियन सरफेस, ठीक है, मीन्स गॉसीय, गॉसीय पृष्ठ, ठीक है। हाँ, और इसका क्या है, कुछ ना कुछ क्षेत्रफल होगा तो डी एस है, ठीक। तो अब देखो, मान लो बिंदु क्यू किसी गोले के केंद्र पर रखा गया है, ठीक है, और गोले की त्रिज्या क्या है, आर है, ठीक है। तब गोले के पृष्ठ पर किसी बिंदु के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या होगी, one upon four pi epsilon zero Q upon R square, ठीक है। ये हम लोग बहुत बार पढ़ चुके हैं, ठीक है, कि अगर यहाँ से मतलब बिंदु ओ से आर दूरी पर एक बिंदु पी है जहाँ पे विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या होती है, one upon four pi epsilon zero Q upon R square, इसको इक्वेशन वन ले लेते हैं, ठीक है। अब देखो इसमें क्या है, एक अवयव लेते हैं इस गोले पे हम लोग क्या है, जिसको हम लोग डी एस मानते हैं, ठीक है। उस पर क्या है, फ्लक्स निकालना है हम लोगों को। तो क्या हम लोग फ्लक्स निकालना है, डी फाई ई हो जाएगा, क्योंकि ये छोटा सा एरिया है तो डी फाई ई हो जाएगा, ठीक है। अगर बड़ा एरिया रहता तो फाई होता, ठीक है। तो D phi equal to E dot D S, क्योंकि ये डी एस है, ठीक है। डी फाई मीन्स इस, इस क्या है सरफेस का हम लोगों को अवकलन करना है, तो यहाँ पे डी फाई ई हो जाएगा। तो अब देखो ये जो है डी एस और ई मीन्स विद्युत क्षेत्र और ये जो डी एस है क्षेत्रफल वो दोनों एक ही साथ है, मीन्स दोनों के साथ एंगल क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अगर डी एस भी इसी डायरेक्शन में है और ई भी इसी डायरेक्शन में ही, मीन्स विद्युत क्षेत्र और उसका जो वो क्षेत्रफल है वो भी इसी डायरेक्शन में है, मीन्स दोनों के बीच जो एंगल होगा वो जीरो डिग्री होगा, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, E D S cos zero, तो कॉस जीरो का मान होता है वन, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, ई डी एस हो जाएगा, ठीक है। अब देखो समीकरण एक में क्या है, मान रखेंगे तो D phi E, D phi E equal to क्या हो जाएगा, one upon four pi epsilon zero Q upon R square into D S है, ठीक है। अब देखो डी फाई ई ये तो छोटा छोटा क्षेत्रफल है, तो इसको बड़ा करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, बड़ा करने के लिए हमें इंटीग्रेशन करना पड़ता है, ठीक है। हम्म, अब देखो गोले के पृष्ठ से गुजरने वाला संपूर्ण विद्युत फ्लक्स ये क्या हो जाएगा, फाई इक्वल टू मैं बोला था ना इंटीग्रेशन करेंगे करके, ठीक है। तो ये देखो इंटीग्रेशन में क्या हो जाएगा, डी फाई ई हो जाएगा, ठीक है। अब समीकरण दो में मान रख देंगे तो one upon four pi epsilon zero D phi E का मान दिया है, ठीक है, इंटू डी एस, ठीक है। अब देखो ये क्या है, ये कांस्टेंट टर्म है, one upon four pi epsilon naught Q upon R square, तो ये बाहर निकल जाएगा, अब बचेगा डी एस, ठीक है। तो हम लोग गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल जानते हैं, क्या होता है, फोर पाई आर स्क्वायर, ठीक है, ये क्षेत्रफल है, ठीक है। तो फाई ई इक्वल टू क्या हो जाएगा, one upon four pi epsilon zero Q upon R square into four pi R square, ठीक है। अब देखो आर स्क्वायर से R square cancel, four pi से फोर पाई कैंसिल, तो क्या हो जाएगा phi E equal to Q upon epsilon naught. यही हम लोग को प्रूव करना था, ठीक है। ये इसको क्या बोलते हैं, गॉस, गॉस प्रमेय का ये जो है डेरिवेशन, ठीक है। कि ये बोलता है कि उस पर उपस्थित किसी विद्युत क्षेत्र में उपस्थित आवेश का कुल आवेश का वन अपॉन एप्सिलॉन जीरो गुना होता है, ठीक है। मीन्स कुल आवेश जो है उसका वो एप्सिलॉन नॉट गुना होता है, ठीक है। अब देखो इसमें कुछ विशेष स्थितियां हैं। अगर आवेश के जगह कई ठो आवेश हों, ठीक है, मीन्स इसके बाहर में सरफेस में बहुत सारे आवेश हों, तो ये क्या होगा, सारे आवेश क्या हो जाएंगे, जुड़ जाएंगे, means one upon epsilon zero, ठीक है, Q one plus Q two plus Q three, ये बहुत सारे आवेश हैं, तो ये सारे आवेश क्या हो जाएंगे, जुड़ जाएंगे। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, इसका समेशन हो जाएगा, ठीक है।
अब देखो, यदि आवेश के बंद पृष्ठ के बाहर स्थित हो, अगर कोई आवेश है, अगर उसके बंद, ये जो बंद पृष्ठ है उसके बाहर में स्थित हो, ठीक है, तो बाहर में तो कोई आवेश होता ही नहीं है, तो यहाँ पे इसका मान क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है। आवेश अगर नहीं है, बिंदु के बाहर है, ठीक है, तो आवेश तो अंदर में नहीं है, तो यहाँ पे आवेश का मान क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। तो phi equal to zero upon epsilon zero हो जाएगा, तो इसका मान क्या हो जाएगा, फाइनली जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या होता है, यदि कुछ आवेश अंदर तथा कुछ आवेश बाहर हो, ठीक है, तो यहाँ पे क्या होगा, ये भी थर्ड कंडीशन है। अगर क्यू वन अंदर है, ठीक है, क्यू वन अंदर है तो इसके कारण क्या आएगा, ये गॉस प्रमेय इसके कारण आएगा, ठीक है, Q upon upon epsilon zero, जबकि क्यू टू बाहर है तो बाहर में आवेश है, मीन्स यहाँ का जो वैल्यू होगा वो जीरो होगा, ठीक है, तो यहाँ पर कोई भी आवेश नहीं आएगा, ठीक है। अब देखते हैं गॉस प्रमेय की सहायता से कूलाम के नियम की व्युत्पत्ति। कूलाम के नियम के व्युत्पत्ति में उसका फार्मूला क्या था, one upon four pi epsilon zero Q one Q two upon R square होता था, ठीक है। अब देखो यहाँ पे निर्वात है, ठीक है, निर्वात में एक बिंदु प्लस क्यू आवेश है, ठीक है, ये क्या है, प्लस क्यू आवेश है बिंदु ओ पर, जहाँ से आर दूरी पर एक बिंदु पी है, जहाँ पे हम लोग को विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है, ठीक है। हम लोग यहाँ पे फिर एक ठो गॉसियन सरफेस यहाँ पे मान लेते हैं, ठीक है। ये जो सरफेस दिख रहा है इसको क्या है, गॉसियन सरफेस बोलते हैं। एक छोटा सा सरफेस लेते हैं उसको गॉसियन सरफेस बोलते हैं, ठीक है। अब देखते हैं, मान लो निर्वात में एक बिंदु क्यू है, बिंदु ओ पर स्थित है, ठीक है। अब देखो ओ को केंद्र मानकर आर त्रिज्या का एक गोला खींचते हैं, यहाँ ओ को केंद्र मानकर आर त्रिज्या का एक गोला खींचते हैं, ठीक है। अब देखो आगे क्या होता है, गोलीय गॉस गॉसीय पृष्ठ पर एक क्षेत्रफल ds लेते हैं, यहाँ पे एक क्षेत्रफल क्या लेते हैं, ds लेते हैं। इसकी दिशा त्रिज्यीय दिशा के बाहर की ओर होंगी, ठीक है। इसकी जो दिशा होगी, इसके ये जो त्रिज्या का दिशा है उसके बाहर की ओर होंगी, और विद्युत क्षेत्र भी उसी बाहर की ओर है, मीन्स अगर दोनों एक ही दिशा में है, ठीक है, तो यहाँ पे एंगल जो होगा थीटा का मान होगा वो क्या हो जाएगा, जीरो डिग्री होगा, ठीक है। तो आगे देखते हैं, इस पृष्ठ से गुजरने वाला संपूर्ण विद्युत फ्लक्स हम लोग क्या है निकाल चुके हैं, phi phi equal to E D S, ठीक है। ई डी एस अब क्या हो जाएगा, कॉस जीरो हो जाएगा, ठीक है। कॉस जीरो का मान क्या होता है, वन होता है, तो ये क्या हो जाएगा, E D S, E D S हो जाएगा, ठीक है। तो ई इक्वल ई को बाहर निकाल देंगे डी एस, और डी एस मैं बता चुका हूँ क्या है, पृष्ठ का क्षेत्रफल क्या होता है, फोर पाई आर स्क्वायर होता है, डी एस इक्वल टू, ठीक है, इसका क्षेत्रफल तो यहाँ पे रख देंगे, फाई ई इक्वल टू क्या हो जाएगा, E four pi R square. अब देखो हम लोग जानते हैं गॉस का प्रमेय से क्या होता है, phi E equal to Q upon epsilon naught होता है, ठीक है। यहाँ अब देखो समीकरण एक और दो से यहाँ भी फाई ई है, यहाँ भी फाई है, ठीक है। तो ये दोनों जब इक्वल हो जाएगा तो ये और ये भी क्या होंगे, इक्वल होंगे, ठीक है। तो क्या हो जाएगा समीकरण एक और समीकरण दो से E four pi R square और क्यू अपॉन एप्सिलॉन जीरो, ठीक है। तो ई इक्वल टू क्या हो जाएगा, one upon four pi epsilon zero Q upon R square, और यही कूलाम का नियम है, ठीक है। अब देखो क्या करते हैं कि यदि बिंदु P पर एक अन्य बिंदु Q0 है, Q0 को क्या लेते हैं हम लोग, टेस्ट चार्ज मीन्स परीक्षण आवेश लेते हैं, ठीक है। रखें तो उस पर लगने वाला बल क्या हो जाएगा, F इक्वल टू क्या होता है, Q not E हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे Q1 Q2 था, वहाँ पे Q1 Q2 upon R square, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, Q Q naught upon R square हो जाएगा, ठीक है। हम्म, अब देखते हैं गॉस प्रमेय का अनुप्रयोग, ठीक है। अब देखते हैं गॉस प्रमेय का अनुप्रयोग, ठीक है। इसमें पहला अनुप्रयोग है अनंत लंबाई सीधे आवेशित तार के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, ठीक है। एक अनंत लंबाई का एक विद्युत क्षेत्र तार दिया है, ठीक है, और वो आवेशित है। अब उस पर हम लोग को क्या निकालना है, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालनी है, ठीक है। तो अब देखो ये एक अनंत लंबाई का तार यह है जिसकी लंबाई क्या है, एल है, ठीक है। अब हम लोग इसमें क्या है, तीन सरफेस मान लेते हैं, ठीक है, तीन सतह, तो एस वन, एस टू और एस थ्री, ठीक है। तो ये क्या है, समतल वक्रीय पृष्ठ है, और ये भी क्या है, एस थ्री भी समतल वक्रीय पृष्ठ है, और एस टू क्या है, वक्र पृष्ठ है, ठीक है। अब देखो अब यहाँ पे हम लोग एक गॉसियन सरफेस मान लेते हैं जिसका क्षेत्रफल क्या है, डी एस है, ठीक है। तो हम लोग पहले भी बहुत सारे देख चुके हैं कि डी एस की जो क्षेत्रफल होगी वो बाहर की ओर होगी, इसकी दिशा जो है बाहर की ओर होगी, और विद्युत क्षेत्र की दिशा भी क्या होगी, बाहर की ओर होगी। अब देखो यहाँ पे तो हम लोग गॉसियन सरफेस कंसीडर नहीं कर सकते, है ना, क्योंकि यहाँ पे सरफेस और भी बढ़ जाएगा, ऐसे लाइन में ही कंसीडर कर सकते हैं, ठीक है, यहाँ पे कंसीडर नहीं कर सकते, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या होगा, एस टू के कारण ही हमारा जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है वो ज्ञात हो पाएगा, एस वन और एस थ्री के कारण नहीं, क्योंकि ये जो है विद्युत क्षेत्र की दिशा में ही इसका क्षेत्रफल है, जबकि इसकी क्या है, ये इसके लंबवत है, तो यहाँ पे इसका मान क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, जबकि इसके क्षेत्र में हम लोगों का क्या होगा, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकल जाएंगे, ठीक है।
अब देखो, यदि बेलन के वक्र पृष्ठ पर क्षेत्रफल डी एस डी एस लेते हैं, ठीक है, तो इसकी बेलन की भी दिशा क्या है, बाहर की ओर होगी, ठीक है। अब वक्र पृष्ठ एस टू के लिए ई और डी एस के बीच कोण क्या होगा, शून्य होगा, ठीक है। तो E D S E D S cos zero हो जाएगा ओनली एस टू के लिए, और एस वन और एस थ्री के लिए जो होगा वो नहीं आएगा, ठीक है, उसका मान ही जीरो हो जाएगा। तो E D S E D S तो ई, अब देखो बेलन का वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल क्या होता है, टू पाई आर एल होता है, ठीक है। तो बेलन का वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल टू पाई आर एल, तो डी एस का हम लोग क्षेत्रफल है, ठीक है, तो E two pi R L, ठीक है। अब देखो एस वन और एस थ्री जो है विद्युत क्षेत्र के समांतर है, तो यहाँ पे क्या होगा, विद्युत फ्लक्स शून्य हो जाएगा, विद्युत क्षेत्र के समांतर है, ये जो है यहाँ पे विद्युत क्षेत्र है तो इसके समांतर ही है, तो क्या होगा, यहाँ पे फ्लक्स जो है शून्य हो जाएगा, ठीक है। तो अब संपूर्ण विद्युत flux S one S two S three से गुजरने वाला फ्लक्स होगा, एस वन भी एस टू भी एस थ्री भी, तीनों को अगर हम लोग जोड़ देंगे तो हम लोग का क्या आ जाएगा, संपूर्ण विद्युत फ्लक्स का मान आ जाएगा। तो फाई ई इक्वल टू क्या हो जाएगा, ये तो एस वन के लिए जीरो हो गया था, एस टू के लिए E into two pi R L निकला था और एस थ्री के लिए भी जीरो निकला था, तो यहाँ पे क्या आया, E two pi R L आया, ठीक है, फ्लक्स। हाँ, अब देखो गॉस प्रमेय से हम लोग जानते हैं फाई इक्वल टू क्या होता है, क्यू अपॉन एप्सिलॉन नॉट, ठीक है। अब देखो समीकरण एक और समीकरण दो से फाई ई दोनों तरफ है, तो इधर भी क्या हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा, तो Q upon epsilon zero equal to into two pi R L, ठीक है। अब गॉस पृष्ठ के लिए अंदर जो है कुल आवेश होता है Q equal to lambda into L, ठीक है। तो अब देखो समीकरण तीन में मान रखने पर क्यू इक्वल टू क्या हो जाएगा, lambda into L epsilon zero E two pi R L, ठीक है। तो E equal to lambda upon two pi, अब देखो यहाँ से एल और ये एल दोनों कट जाएगा, बचेगा क्या, E equal to lambda upon two pi epsilon zero R. यही क्या है, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है। अब देखो एक समान आवेशित अनंत समतल चादर के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, ठीक है। ये एक तो चादर है, मीन्स इनफाइनाइट प्लेन सीट है, ठीक है। उस पर क्या है, हम लोग को विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है, ठीक है। तो ए बी सी डी का एक चार क्या है पॉइंट बिंदु है, यहाँ पे मान लेते हैं हम लोग चार बिंदु इस चादर पे, ठीक है। और यहाँ पे एक सिलेंडर ले लेते हैं, ठीक है। और यहाँ पे एक गॉसियन सरफेस लेते हैं, ठीक है। और यहाँ पे एक क्या है, यहाँ से यहाँ तक की जो दूरी है, इस गॉसियन सरफेस से बिंदु P तक की जो दूरी है वो आर है, और इस गॉसियन सरफेस से ही आर दूरी पर एक पी डैश है, ठीक है। विद्युत यहाँ पे क्या है, इस अगर हम लोग सरफेस लेते हैं तो यहाँ पे क्या होगा, विद्युत क्षेत्र होगा, इधर भी विद्युत क्षेत्र है, ठीक है।
अब देखो, बेलन का वक्र पृष्ठ विद्युत क्षेत्र के समांतर है, अतः गुजरने वाला संपूर्ण फ्लक्स शून्य हो जाएगा। ये जो बेलन है और ये जो क्या है, चादर है, दोनों का क्या है, समांतर है, ठीक है। तो यहाँ पे जो विद्युत फ्लक्स होगा वो क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा, ठीक है। जबकि बेलन के जो वृत्तीय सिरे हैं, मीन्स ये जो बेलन का जो वृत्तीय सिरा है, ठीक है, उसको क्या है, विद्युत क्षेत्र, जो विद्युत क्षेत्र है उसके लंबवत है, विद्युत क्षेत्र के लंबवत है, विद्युत क्षेत्र के लंबवत है, तो क्या होगा, यहाँ पे विद्युत फ्लक्स ई ए हो जाएगा, means E A cos theta होगा, ठीक है। तो कॉस यहाँ पे जीरो हो जाएगा, तो कॉस जीरो का मान क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, तो E A cos zero plus E A cos zero क्या हो जाएगा, टू ई ए हो जाएगा, ठीक है। तो अब आगे देखते हैं। हाँ, अब देखो, अब बेलनाकार गॉसीय पृष्ठ से गुजरने वाला संपूर्ण विद्युत फ्लक्स क्या हो जाएगा, फाई इक्वल टू जीरो हो प्लस टू ई ए, एक के लिए तो जीरो हो गया था, ठीक है, अब एक के लिए टू ई ए आया था, ठीक है, तो क्या हो जाएगा, टू ई ए हो जाएगा। अब गॉस प्रमेय से हम लोग जानते हैं phi equal to Q upon epsilon naught. अब समीकरण एक और समीकरण दो से यहाँ भी फाई ई है, यहाँ भी phi E, Q upon epsilon naught equal to two E A. अब हम लोग जानते हैं पृष्ठ आवेश घनत्व तो हम लोग पहले पढ़ चुके हैं। पृष्ठ आवेश घनत्व क्या होता है, sigma equal to Q upon epsilon Q upon A होता है, ठीक है। तो Q equal to sigma into A हो जाएगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्यू का मान क्या रखेंगे, sigma A upon epsilon zero two E A, ठीक है। तो ई इक्वल टू क्या हो जाएगा, sigma upon two epsilon zero, ठीक है। अब देखते हैं इसका जो तीसरा है अनुप्रयोग है वो क्या है, आवेश के दो अनंत समतल चादरों के कारण विद्युत क्षेत्र, ठीक है। आवेश दिए हैं उसके दो चादर दे दिए हैं, ठीक है, जहाँ पे ए और बी दो चादर हैं और यहाँ पे तीन बिंदु हैं पी क्यू और आर, ठीक है, पी क्यू आर के तीन बिंदु हैं, ठीक। अब देखो, मान लो चादर ए का पृष्ठ आवेश घनत्व सिग्मा ए तथा चादर बी का पृष्ठ आवेश घनत्व क्या है, सिग्मा बी है, ठीक है। अब मान लेते हैं कि सिग्मा ए जो है बड़ा है सिग्मा बी से, ठीक है। दोनों समतल चादरों के कारण बिंदु पी क्यू तथा आर, ये जब बिंदु पी है, दो दो सन अनंत समतल चादर जो है, यहाँ पे बिंदु पी क्यू और आर जो दिए हैं, इसके कारण हम लोग को क्या है, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है।
ठीक है, तो पहले देखते हैं, पहले ये देखते हैं कि बिंदु P, ठीक है, बिंदु P पर जब पहले देखते हैं तो बिंदु P जो है बिंदु Q और बिंदु R के क्या है, बायां साइड में है। ठीक है, बायां साइड में है मीन्स ये क्या है, इसका जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता आएगा दोनों का मान नेगेटिव आएगा, बायां साइड में है कि नहीं, फोर क्वाड्रेंट के हिसाब से हम लोग जानते हैं। ठीक है, अगर बायां साइड है तो ये क्या होगा, माइनस में आएगा, अगर दायां साइड है तो ये क्या हो जाएगा, प्लस में होगा। ठीक है, तो अब देखो Q के लिए देखेंगे, अगर Q के लिए विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालेंगे तो Q के लिए क्या होगा, एक बायां है एक दायां है, मीन्स एक माइनस आएगा और एक प्लस आएगा। और जब बिंदु R के लिए देखेंगे तो दोनों की तरफ से दाहिना साइड है, मीन्स दोनों प्लस में होगा, मीन्स एक बार दोनों माइनस में होगा, एक बार प्लस माइनस होगा और एक प्लस प्लस होगा। क्या होगा, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता। ठीक है, अब देखो बिंदु बिंदु P पर दोनों चादरों के बाईं ओर है, अतः विद्युत क्षेत्र दोनों ऋणात्मक होगा। तो यहाँ पे क्या होगा, minus sigma A upon two epsilon zero minus sigma B upon two epsilon zero. तो ये विद्युत क्षेत्र P के लिए क्या होगा, one upon minus one upon two epsilon zero sigma A plus sigma B हो जाएगा। ठीक है, अब देखो बिंदु Q के कारण विद्युत क्या हो जाएगा, एक धनात्मक एक ऋणात्मक बताया था मैं, तो one upon two pi epsilon zero sigma A minus sigma B हो जाएगा। ठीक है, अब देखो बिंदु बी आर पर क्या होगा, बिंदु आर पर दोनों धनात्मक होंगे तो विद्युत क्षेत्र आर पर क्या होगा, sigma A upon two epsilon naught plus sigma B upon two epsilon naught. ठीक है, तो यहाँ पे टू एप्सिलॉन नॉट कॉमन निकल जाएगा, sigma A plus sigma B जो है बच जाएगा। अब देखो दोनों के विशेष, इसमें क्या है, कुछ विशेष स्थितियां दी गई है। ठीक है, अगर ऐसा हो तो क्या होगा। ठीक है, मान लो दोनों चादरों पर आवेश का घनत्व तो बराबर और विपरीत हो, जो दोनों चादर है उनके जो आवेश हैं वो बराबर हो और विपरीत भी हो। ठीक है, मान लो सिग्मा इक्वल टू सिग्मा है, सिग्मा इक्वल टू सिग्मा और sigma B equal to minus sigma है। ठीक है, तो यहाँ पे विद्युत क्षेत्र की तीव्रता P के कारण क्या आएगी, minus one upon two pi epsilon zero और सिग्मा के जगह दोनों सिग्मा, अगर सिग्मा ए सिग्मा बी का मान रखेंगे तो ये क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, क्योंकि एक प्लस एक माइनस दोनों को कैंसिल कर देंगे तो इसका मान जीरो हो जाएगा। जबकि यहाँ पे क्या हो जाएगा, अगर माइनस माइनस रखेंगे, यहाँ पे माइनस माइनस तो प्लस हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे आएगा sigma upon two epsilon zero, क्योंकि सिग्मा सिग्मा टू सिग्मा हो जाएगा, two sigma upon two upon epsilon zero से टू टू कट जाएगा, बचेगा क्या, सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन जीरो। ठीक है, अब आर के लिए निकालेंगे तो आर के लिए भी एक सिग्मा ए का मान अगर सिग्मा रखें, सिग्मा बी का मान अगर माइनस सिग्मा रखें तो एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे, तो इसका भी मान क्या आएगा, जीरो ही आएगा।
अब देखते हैं इसका चौथा पॉइंट और इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक, ठीक है। एक समान आवेशित पतले गोली खोल कवच के कारण विद्युत क्षेत्र। ये जो है एक समान आवेशित है, ठीक है, एक गोला है और इस पे के बाहर क्या है, एक कवच है, ठीक है। तो इसके कारण जो है विद्युत क्षेत्र हम लोगों को निकालना है। माना कि यहाँ पे बिंदु ओ से आर का एक त्रिज्या बनाकर हम लोग क्या है, एक गोला बनाते हैं और बिंदु ओ से आर दूरी पर एक बिंदु पी है जहाँ पे हम लोगों को विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है, ठीक है। तो अब देखो इसमें कंडीशन है, जब बिंदु P खोल के बाहर स्थित हो, ठीक है, बिंदु P जो है अगर इसके बाहर स्थित होगा तो क्या होगा, O से आर दूरी पर एक बिंदु P होकर जाता है, तब इस गोले पर गॉसीय पृष्ठ की तरह व्यवहार करता है। मीन्स ये O से आर दूरी पर एक बिंदु P इससे होके जाता है तो क्या है, ये जो है गॉसीय पृष्ठ की भांति व्यवहार करता है, ठीक है। तो हम लोग जानते हैं गॉसीय पृष्ठ से गुजरने वाला संपूर्ण विद्युत फ्लक्स फाई इक्वल टू क्या होता है, फाई डी एस, ठीक है। अब देखो इसका जो क्षेत्रफल है ये भी इसी की दिशा में होंगी, तो यहाँ पे एंगल जो होगा वो क्या होगा, जीरो होगा। तो E D S cos zero हम लोग पहले भी बहुत बार देख चुके हैं, ठीक है। तो phi equal to E D S, ठीक है, ई डी एस। तो अब देखो डी एस क्या होता है, इसका क्षेत्रफल होता है। तो ये क्या है, वक्र पृष्ठ का क्षेत्रफल क्या होगा, फोर पाई आर स्क्वायर हो जाएगा। तो phi equal to E four pi R square, ठीक है। अब हम लोग गॉस प्रमेय से जानते हैं phi equal to Q upon epsilon zero, इसको समीकरण एक समीकरण दो ले लो, ठीक है। अब देखो यहाँ भी फाई ई है, यहाँ भी फाई ई है, ठीक है। तो अगर ये साइड इक्वल होगा तो ये साइड भी इक्वल हो जाएगा, ठीक है। तो E four pi R square Q upon epsilon zero, तो ई इक्वल टू क्या आ गया, one upon four pi epsilon zero Q upon R square. E क्या है, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है, ठीक है। अब देखो दूसरा है, जब बिंदु P गोलीय खोल के पृष्ठ पर हो, ठीक है। अब जब बिंदु P जो है अगर गोलीय पृष्ठ के क्या हो, पृष्ठ पर स्थित हो, ठीक है, तो R equal to small R equal to capital R हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे स्मॉल आर के जगह हम लोग क्या कर देंगे, कैपिटल आर कर देंगे, E equal to one upon four pi epsilon zero Q upon R square हो जाएगा, ठीक है। अब देखते हैं जब बिंदु P गोलीय खोल के अंदर स्थित हो, ठीक है। अब देखो बिंदु P जो है अगर गोलीय खोल के अंदर स्थित हो, अगर आवेश जो है अंदर हो स्थित हो जाएगा, ठीक है, तो बाहर क्या है, गोले के अंदर अगर आवेश आ जाएगा, ठीक है, सॉरी, जब बिंदु P गोलीय खोल के अंदर स्थित हो, हाँ ठीक है, बिंदु P जो है, अगर बिंदु P अगर गोले के अंदर स्थित हो जाएगा तो आवेश क्या है, सारा बाहर चला जाएगा, ठीक है। अगर आवेश बाहर चला गया तो आवेश का मान क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा, मीन्स यहाँ पे विद्युत क्षेत्र भी शून्य हो जाएगा, ठीक है। देखते हैं, इस स्थिति में गोले के अंदर कोई भी आवेश नहीं होगा। अगर बिंदु P जो है ये गोले के बाहर, सॉरी अंदर होगा तो कोई भी आवेश नहीं होगा। तो गॉस प्रमेय से क्या हो जाएगा, E D S Q upon epsilon zero, ये तो है, ठीक है, E D S cos zero. तो यहाँ पे आवेश का मान, गॉसीय पृष्ठ का मान क्या हो जाएगा, आवेश का मान जीरो हो जाएगा, तो ये फाइनली जीरो हो जाएगा। इस प्रकार हम लोग का यह चैप्टर जो है ख़त्म होता है, ठीक है। Thank you.